हेलो एवरीवन, विल्किम तो माई च्रानेल किसे हैं आप सब और आज हम पढ़ेंगे काले मेगा पानी दे ये कहानी धर्मवीर भारती द्वारा लिखी गई है और ये एक संस्मरर है संस्मरर मतलब जो लिखा के जो बच्पन की बाते थी बच्पन की यादे थी और बच्पन के जो किसे थे उन्हें में से एक किसा वो हाज हम को सुनाती है और यह जो किस्सा है यह पानी से रिलेटेड है बारे से रिलेटेड है और बच्चपन में जो थी एक मानियता थी जो उन्होंने देखी थी एक अंदविश्वास था जो उन्हें समझ में नहीं आता था कि लोग क्यों करते हैं लेकिन आज जब उन्हें बादे समझ में आती है ये बच्चे अपने बदन पर सिर्फ एक लंगोटी या जांगिया पहन के रहते थे जब गर्मी बहुत ज़ादा बढ़ जाती थी और बादल दूर दूर तक आजमान में कहीं दिखाई नहीं देते थे तब ये बच्चे एक जगा एकटा होकर बोलते थे पूल गंगा मईया की जय काले मेघा पानी दे गगरी फुटी बैल प्यासा पानी दे पानी दे ये लोगीत गाते हुए गाउंं की की गलियु से जहाकने लगती ती यह मंडली पानी दे मईया इंद्रसेना आई है कहते हुए अचानक गली के किसी मकान के सामने रुख जाते और तो उस घर के लोग बाल्टी भर उस पानी उस मंडली के ओपर फैक देते थे कुछ लोग जो इस मंडली को पसंद नहीं करते थे वो इसे मेंड़क मंडली कहा करते थे और जो लोग ये मानते थे कि इस मंडली पर पानी फैकने से बारिश हो जाएगी वो इस मंडली को इंद्रसेना कहा करते थे जब जेट बीत कर आशड भी आधा गुजर जाता मगर फिर भी बारिश नहीं होती गाउं और शहरों में सूखे से हालात हो जाते मिट्टी सूख कर जमीन फटने लगती इंसान और जानवर पानी के बग्यार तडब तडब कर मरने लगते थे फिर भी आसमान में बादलों का कहीं नामों निशान दिखाई नहीं देता था ऐसे मुश्किलों हालात में लोग अपने जगा के प्रचलित लोग विश्वास जैसे पूजापाट, हवन आदी के सहारे भगवान इंद्र से प्रातना कर वर्षा की उम्मीद लगाते थे जब सब कुछ करके हार जाते तो फिर इंद्र सेना को बुलाया जाता था अब इंद्र सेना भगवान इंद्र से वर्षा की प्रातना करती हुई, गीद गाती हुई, पूरे गाउं में निकलती थी उस समय लेखक भी पानी मिलने के आशा में ये सब उन्हें ठीक लगता था क्योंकि वो छोटे थे और उनमें जाता दिमाग नहीं था लेकिन एक बात उनके समझ में नहीं आती थी, जब चारो और पानी की इतनी कमी है, जानवर और इंसान दोनों ही पानी के लिए तड़ब रहे हैं और फिर इतनी मुश्किल से खटा किया हुआ पानी, लोग इंद्र सेना पर डाल कर उसे क्यों बरबात करते हैं उनको लगता था कि ये तो सरासर अंद विश्वास है, जो देश को ना जाने कितना नुकसान पहुचा रहा है फिर लेखक कहते हैं कि ये इंद्र सेना नहीं बलकि पाक खंड है अगर ये इंद्र सेना सच में इंद्र महराज से पानी दिलवा सकती तो क्या वह पहले अपने लिए पानी नहीं मांग लेती इस तरह अंद्र विश्वास के कारण ही तो हम अंग्रेजों से पिछड गए हैं और उनके गुलान हो गए हैं लेखक आगे अपने बारे में बताते हैं कि वो भी लगबग इंद्र सेना में शामिल बच्चों की ही उमर के थे यानि काफी कम छोटी से उमर के थे उनके अंदर बच्चपन से ही आरे समाजे संसकार पड़े थे वो उस समय कुमार सुधार सभा के उपमंत्री भी थे जिसका कारे था समाज में सुधार करना और अंद्र विश्वास को दूर करना तो यह साव बात है कि जो हमारे लेखक दे वो अंद्र विश्वास और इन सब चीजों में नहीं मानते थे हाला कि लेखक हमेशे अपनी वैग्यानिक सोच अपनी साइंस की सोच के अधार पर इन अंद्र विश्वासों के तरक डूंते रहते थे कि इन अंदविश्वासों की पीछे क्या वजा हो सकती है फिर भी वो इस बात को शिकार करते थे कि उन्होंने अभी भी अपनी वेग्यानिक सोच को अलग रखते हुए ऐसे रीती रिवाजों को अपनाया जो उन्हें उनकी जीजी ने अपनाने को कहा था यानि वो खुद से इन अदविश्वासों में नहीं मानते थे बलकि बस अपनी जीजी के कहने पर वो इन सब चीजों को फॉलो करते थे उन्होंने वो सब बाते मानी जो उन्हें उनकी जीजी ने बस स्नेय से बस उनसे करने के लिए कहा कि जीजी उन्हें बस प्यार से कहती थी कि प्लीज एकाम कर दो और वो कर देते थे कि उनकी जीजी बुरा ना माने अगर मैं कुछ कहूंगा तो उन्हें बुरा लगेगा लेखा कहते हैं कि उन्हें सबसे ज़ादा प्यार उनकी जीजी से ही मिला वो रिष्टे में लेखक की कोई नहीं थी, वो उम्र में भी उनकी मां से भी बड़ी थी, लेकिन वो अपनी परिवार वालों से पहले लेखक को ही पूजा पाड, तीच त्योहार आदी में बुलाया करती थी, और उनके हातों से ही सारा काम करवाया करती थी, जिससे की लेखक को उसका पून्य मिले और लेखक उनकी हर बात मांते थे वो जब आपी जीजी को नराज नहीं करते थे लेखक लेकिन इस बार जब जीजी ने ले लेखक से इंदर्शेना पर पानी फेकने को कहा तोलेखक ने साफ 스ाह लेकिन जीजी ने खुद ही पाल्टी भर कर पानी इंद्रसेना के ओपर फेक दिया जिसे देखक नराज हो गए लेखक को मनाती हुए जीजी ने उन्हें बड़े प्यार से समझाया कि यह पानी की बरबादी नहीं है यह तो पानी का अर्क है जो हम इंद्रसेना के माद्यम से इंद्रदेव पर चड़ाते हैं फिर उन्होंने कहा कि जो चीज इनसान पाना चाता है उसे पहले देना अगर पहले देगा नहीं तो पाएगा कैसे इसलिए रिशी मुन्यों ने दान को सबसे उचा स्थान दिया है इस पर लेखक कहते हैं कि रिशी मुन्यों को क्यों प्रहीं, फिर उन्होंने कहा कि देखो भई यां, बिना त्यार कि दान नहीं होता। अगर तुम्हारे पास करोरों रुपएं हैं और तुमने उनमें से कुछ रुपएं दान कर दीए तो वह दान नहीं हैór दान तो वो है जब किसी के पास कोई चीज कम है फिर भी वो उस वस्तु को दान कर रहा है तो उसको उसके दान का फल मिलता है लेखक उनकी बात को काटते हुए कहते हैं कि ये सब धकोसला है और मैं इन सब बातों को नहीं मानता अब जीजी फिर लेकर को समझाते हुए कहती हैं कि तू तो पड़ा लिका है मगर मैं पड़ी लिखी नहीं हूँ लेकिन मैं इस बात को अनुभव से जानती हूँ कि जब किसान तीस या चालिस मन गेहु उगाना चाता है तो उसे पास या छे सेर गेहु अच्छा गेहु जमी में जो क्यारिया बनाकर वो गेहु को फैक देता है और इस तरह जो गेहु की बुवाई होती है बस हम भी तो पानी की बुवाई ही कर रहे हैं जब हम पानी जब हम यह पानी गली में बोएंगे तभी तो शहर कजबो और गाउं में पानी वाले बादलों की फसल आईगी हम बीज बना कर पानी देते हैं फिर काले मेगा से पानी मांगते हैं जी जी लेखक को आगे समझाते हुए कहती हैं कि सब रिशी मुनी कह गए कि पहले खुद दो तब देवता तुमें चोगुना आट गुना करके लोटाएंगे लेखक ने जब ये संस्परण लिखा था तब द रखे ल गड़ी हैं पर त्याक को ही नामुणिशान नहीं अपना स्वार्थ एक मात्रर लक्षे रहे गया है हम चप्रेकर लेकर लोगों के ब्रष्टचार की बाते तो खूब करते हैं लेकिन हम खुद उसी इस सफिटग नहीं है लेखक कहते हैं कि बादन出來 ररता लेकिन बैल प्यासे के प्यासे और गगरी फूटी की फूटी रहती है आखिरकार यह स्थिती कब बदलेगी लेखा की यह पंग्ती हमारे समाच की विवस्ता पर एक व्यंग है क्योंकि हमारे देश में हर वर्ग का जो गरीब बेबस बेसहारा और अनाग जो लोग होते हैं उ कुछ अधिकारी वर्ग से लेकर निम्नस्तर तक के सभी सरकारी कर्मचारियों की जेवे भर जाती हैं मगर जिनके लिए योजनाय बनाई जाती हैं उन्हें उनका लाब नहीं मिलता है विकास की बाते तो बहुत की जाती हैं मगर यह विकास सिर्फ कागजों तक ही सीमत रहत को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेर करें